नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes में। तो दोस्तों आज के हम लोग इस सेशन में SSC GD में रीजनिंग के जो है क्वेश्चन लेकर आए हैं। रीजनिंग में आप लोग पूरे अंक ला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी प्रैक्टिस बढ़िया होगी, जिस तरीके से मैं आपको जो क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, जो आपके जीडी में पहले 2019 में पेपर हुए हैं और उन परीक्षाओं में जो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो हम लोग जो है वन बाई वन करके एक एक टॉपिक को प्रैक्टिस करेंगे और हर एक चीज़ को समझेंगे और प्रैक्टिस पेपर के माध्यम से सब कुछ आपको बताया जाएगा। तो क्लास बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, बहुत मज़ा आएगा। अब लाइए रीजनिंग में पूरे अंक। तो इससे पहले क्लास को शुरू करें, नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सुबह आठ बजे करंट अफेयर देख लीजिएगा, क्योंकि सुबह आठ बजे करंट अफेयर की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होती है बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज पर। और वहीं बहुत जल्द जो है जीके का कोर्स लॉन्च होने वाला है, एमटीएस और जीडी का। तो जीडी के लिए, एमटीएस के लिए जीके का कोर्स लॉन्च हो रहा है, जो कि सौरभ झा सर का स्पेशल कोर्स रहेगा आपके लिए, जिसमें हम आप लोगों के लिए टॉपिक वाइज जीके प्रोवाइड कराएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोग BSA Tricky Classes app को डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों ने अभी तक हमें इंस्टा पे फॉलो नहीं किया है तो आप सभी लोग हमें इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो कीजिएगा, ठीक है ना। तो जिन लोगों ने फॉलो नहीं किया है आप हमें इंस्टा पर ही फॉलो कर सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को। जय बीएसए, जय BSA class, और करते हैं आज की क्लास की शुरुआत। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा आपके सामने। तो आपको दिया गया O N M J I H, तो टी एस आर से आपका क्या होगा बताइए। तो बड़ा ही शानदार क्वेश्चन आप लोग के सामने है, फटाफट से आप लोग बताइए कि आपका यहां पर एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए सबसे पहले आप लोग को बता दें, ध्यान दीजिएगा, ओ एन एम, ठीक ना, O N M J I H. तो जे के बाद देखिए K L M N O minus पाँच, आई के बाद J K L M N minus पाँच, एच के बाद I J K L M minus पाँच। तो लॉजिक क्या है आपका, माइनस पाँच माइनस पाँच माइनस पाँच माइनस पाँच, ठीक है ना। ऐसे ही टी एस आर माइनस पाँच माइनस पाँच माइनस पाँच। तो आइए बताते हैं। देखिए O P Q R S T, ऐसे ही N O P Q R S, ऐसे ही M N O P Q R. तो जिसका भी आंसर आ रहा है ओनम, बिल्कुल राइट है। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। आइए एक है दे रखा है टायर्ड, टायर्ड का दे रखा है वर्क, तो हैप्पी का क्या हो जाएगा, रेस्ट, सक्सेस, ईटिंग, एक्सरसाइज। बताइए।
जैसे कि जिस प्रकार व्यक्ति काम करने से थका मांदा होता है, जैसे कि आप लोग हैं, बहुत मेहनत करते हैं ना, दिन रात पढ़ते हैं, मेहनत करते हैं, बार बार सवालों को लगा कर देखते हैं, खूब प्रैक्टिस करते हैं, तो प्रैक्टिस करने के बाद आप लोग थक जाते हैं। उसी प्रकार आपको खुशी कब मिलेगी? जब ये जो आपकी मेहनत है, ठीक है ना, ये सफलता में बदल जाएगी, तब आपके चेहरे पर प्रसन्नता आ जाएगी परमानेंट। तो जब आप काम करते हो तो थक जाते हो, जब आप काम करते हो तो थक जाते हो, और जब सफलता मिलेगी तो आप खुश हो जाओगे। तो ऐसे में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी होगा, बिल्कुल आपका परफेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन बताइए, इसको देखिए, डी ई ए से आपका आ रहा है दस आ रहा है, ठीक है ना, डी ई ए दस, तो ए सी ई का कोड क्या होगा बताइए? आठ, दस, नौ या फिर ग्यारह, बताइए। देखिए समझाते हैं, डी ई ए, डी आता है चार नंबर पे, ई आता है पांच पर और ये आता है एक नंबर पे, तो पांच चार नौ और एक दस आ गया। सेम अप्लाई करेंगे ए सी ई में, ठीक है ना, ए सी ई, ए आता है एक नंबर पे, सी आता है तीन नंबर पे, ई आता है पांच पर, तो पांच तीन आठ एक नौ। तो आपका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही जवाब आ जाएगा नौ। तो जिनका भी आंसर नौ आ रहा है बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। भाई सभी लोग जितने भी लोग क्लास में हैं सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, जितने भी क्लास को देख रहे हैं तो भाई सभी लोग क्लास को लाइक कर दीजिएगा। जिन लोगों ने क्लास को शेयर नहीं किया है तो मेरे शेरों और शेरनियों क्लास को लाइक करते रहिएगा, शेयर करते रहिए। आइए जय बीएसए, जय BSA class लेकर चलते हैं आप लोग को अगले क्वेश्चन की तरफ, इसको बताइए। अब क्वेश्चन नंबर चार से लेकर छह तक आपको क्या करना है, पहले क्वेश्चन को पढ़िए। तो क्वेश्चन नंबर चार से लेकर छह तक में आपको दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द संख्या अक्षर का चुनाव कीजिए। तो आइए और आप लोग बताइए कि क्या हो सकता है। I R P S C E F I G I J M L N O R. तो आपको बताना है आपका सही जवाब क्या होगा, इसको बताइए। क्या बात है भाई, इतनी खुशी, देखिए पढ़ लीजिए, मेहनत कर लीजिए, ठीक है ना। अजीब दास्ता है, कहाँ शुरू कहाँ खत्म, पढ़ लीजिए, ये दास्ता यहीं शुरू होगी, ओके, और आपकी कामयाबी के बाद और इसका शुभारंभ होगा, ओके, खत्म होने वाली नहीं है ये दास्तां जो है आपकी शुरू हुई है तो खत्म होने वाली नहीं है, लाइफ टाइम तक चलेगी आपके। आइए मेरे प्यारे मित्रों देखिए, I R P S C E F I G I J M और एल एन ओ आर। तो अगर मैं इस क्वेश्चन की बात करूंगा तो क्या हो जाएगा, देखिए E F I J N O, तो दूसरा और तीसरा जो स्टेप है, दूसरा तीसरा स्टेप, इसके जो अक्षर हैं वो क्रम में हैं, इसके जो अक्षर है वो आप लोग के क्रम में है, लेकिन पहला वाला जो विकल्प दिया गया है आरपी, ये आपका क्रम में नहीं है, इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ए होगा इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। छत्तीस, चौसठ, इक्यासी और छियालीस सबसे अलग क्या होगा बताइए। तो देखते हैं दोस्तों आप लोगों में से कौन बताएगा कि आपका सही जवाब क्या हो जाएगा। सर धुआं धुआं करना है, बिल्कुल धुआं धुआं कर दीजिए, गर्दा गर्दा कर दीजिए, अब की बार सब कुछ पार हो जाइए तैयार, क्योंकि BSA Tricky Classes है आपके साथ। ओके, जिस कदर आपके एग्जाम में जिस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, जैसा आप लोग का पेपर रहेगा, मैं बिल्कुल वैसे ही आप लोग को एक एक चीज़ करके बता रहा हूँ। बस आप ध्यान से पढ़ते रहें, मेहनत करते रहें, वीडियो को लाइक करें, क्लास को शेयर करें और मिलकर अपना प्यार, अपना सपोर्ट, अपना सहयोग बनाए रखें, ताकि हम आपके लिए खूब मेहनत कर पाएँ, हर एक चीज़ को आपको सिखा पाएँ, समझा पाएँ। ठीक है, तो आइए मेरे लाडलों, मेरे शेरों और मेरी शेरनियों, देखिए छत्तीस होता है छः का स्क्वायर, चौंसठ होता है आठ का स्क्वायर, इक्यासी होता है नौ का स्क्वायर, छियासी एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। छियासी आप लोग का क्या है, पूर्ण वर्ग नहीं है, इसलिए आपका राइट आंसर आ जाएगा 46। ओके, आगे बढ़ते हैं, इसको देखिए, ठोस, गोल मटोल, था और मोटा, इन चारों में सबसे अलग क्या होगा आपको बताना है। ऑड सबसे अलग क्या है बताइए। देखते हैं आप लोगों में से कौन बताता है कि आपका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा। ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी हो जाएगा। सभी लोग वीडियो को लाइक करते रहेगा, सभी लोग क्लास को शेयर करते रहिए। देखिए जैसे कि ठोस, ठोस होना, गोल मटोल होना, ठीक है ना, तो फैथम को छोड़कर, ये जो था शब्द दिया गया था, इसको छोड़कर बाकी जितने भी शब्द हैं आपके आकार और आकृति से संबंधित हैं, चाहे वो ठोस हो, चाहे गोल मटोल हो, चाहे वो मोटा हो, ठीक है ना। तो गोल मटोल, मोटा, ठोस, ये सब हमारी आकार, ये सब हमारे आकार और आकृति से संबंधित है, आकार एवं आकृति से संबंधित शब्द हैं। जबकि आप लोगों का जो था शब्द था, ये शब्द है गहराई से संबंधित। जो था शब्द आपको दिया गया है फैथम, ये गहराई से संबंधित है, इसलिए सबसे अलग आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer. Very good class, बहुत बढ़िया। अब देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको बताइए। नीचे दिए गए विकल्पों में से दोस्तों क्या करना है आप लोगों को, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प नीचे दिए गए शब्दों का सार्थक क्रम दर्शाता है। तो आपको क्या दिया गया है देखिए, राष्ट्र, ग्राम, तालुका, जिला और राज्य, ये पांच शब्द हैं और इन पांचों शब्दों को आपको एक सही तरीके से क्रम में लगाना है। तो पहले क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद क्या होगा, ये बताना है। हाँ, वो चला गया। तो भाई आप लोग पढ़ाई कर लीजिए, ठीक है ना। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपका दोस्त जो है क्लास से चला गया तो आप भी जा रहे हो छोड़कर। ध्यान से पढ़ लो, मेहनत कर लो, खुद भी पढ़ो, अपने साथ लोगों को भी जोड़ो, अपना प्यार अपना सहयोग जिस तरीके से आप लोग का बना हुआ है इसको और बढ़ाइए, क्लास को 500 प्लस तक लेकर जाइए। ओके, तो हे मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले क्या हो जाएगा, आइए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले गांव, सबसे शुरुआत करते हैं छोटे से ग्राम से। ग्राम से पहुंचते हैं तालुका पर, ब्लॉक पर, ब्लॉक से आ जाएंगे डिस्ट्रिक्ट पर, डिस्ट्रिक्ट से राज्य पर, राज्य पर और राज्य से राष्ट्र पर। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, आपका राइट आंसर हो जाएगा two two three four five one. Clear है? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका राइट आंसर क्या आ जाएगा, two three four five one. तो अगर आपका आंसर आ रहा है two three four five one, two three four five one, बिल्कुल राइट हो जाएगा। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। आइए अब लेकर चलते हैं आप लोग को आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। हे मेरे प्यारे दोस्तों, शेरों और शेरनियों, तो बीएसए के बब्बर शेरों और शेरनियों, इस सवाल का जवाब देकर बताइए। तो देखिए दोस्तों, एक बड़ा ही शानदार क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। कुछ आपको इक्वेशन दी गई है जो कि एक विशेष प्रणाली के आधार पर हल किए गए हैं, उसी आधार पर हल ना किए गए समीकरण का सही उत्तर दीजिए। सबसे पहले आपको दिया गया चार प्लस का तीन बराबर पच्चीस है, तो ये पच्चीस कैसे आ रहा है? चार का स्क्वायर सोलह है, तीन का स्क्वायर नौ है, सोलह और नौ पच्चीस आ रहा है। ऐसे ही पांच और दो उनतीस दे रखा है, तो पांच प्लस दो आप लोग का उनतीस है, ठीक है ना। तो इसमें दोस्तों क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन आप लोग के सामने है। तो पांच का स्क्वायर पच्चीस है, दो का स्क्वायर चार है, तो पच्चीस और चार उनतीस हो जाएगा। ऐसे ही हमें निकालना है छः प्लस चार की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो छः का स्क्वायर छत्तीस, चार का स्क्वायर सोलह, छः छः बारह, तीन चार एक पाँच। तो हमारा इस क्वेश्चन का एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा फिफ्टी टू, ठीक है ना। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, तालुका को आप समझ सकते हैं तरीके से ब्लॉक से समझ सकते हैं। क्लियर है? कहीं पर भी डाउट हुआ अगर तो पूछ लिया करो आप लोग। ओके, तो तालुका को एक तरीके से आप लोग जो है ब्लॉक तरीके से समझ सकते हो, तालुका। चलिए अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। एक तरीके से जागीर होती है, मुआनी जमीन होती है, ओके ना, उसको तालुका बोलते हैं। चलिए अब मुझे आप लोग यहाँ पर बताइए कि नेक्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इसका तो आंसर आपका ए आ गया है बावन। अब बढ़ते हैं आगे, जमींदारी वगैरह को बोलते हैं। दोस्तों निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में विपरीत क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अब आपको इन्हें सही तरीके से रिवर्स ऑर्डर में लगाना है। रिवर्स समझते हैं आप लोग? हाँ, उल्टे क्रम में लगाना है। तो भाई इस क्वेश्चन को लगाने के लिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए M U L M U L T I multi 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 और मल्टी सब जगह रखा है। अब मल्टी के बाद आपका टी है, या मल्टी के बाद एन है, मल्टी के बाद पी है, मल्टी के बाद एन है, मल्टी के बाद एल है। तो विपरीत क्रम का मतलब क्या होता है दोस्तों? विपरीत क्रम का मतलब होता है उल्टा, ठीक है ना, यानी कि अवरोही क्रम में हमें उल्टे क्रम में लगाना है। तो ए बी सी डी के हिसाब से लास्ट से शुरुआत क्या हो जाएगी? तो A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. तो सबसे पहले टी वाला आ जाएगा नंबर एक पर, मल्टीट्यूड। तो सबसे पहले आपका मल्टीट्यूड आ जाएगा। लास्ट से, लास्ट से हमें स्टार्टिंग की ओर बढ़ना है, लास्ट से स्टार्टिंग की ओर। अब यहां पर इसके बाद क्या आ जाएगा आपका, देखिए M N O P Q R S T, तो एम एन ओ पी, तो फिर आप लोग का पी वाला आ जाएगा मल्टीप्लायर, मल्टीप्लायर नंबर दो पर आ जाएगा। अब एन यहाँ भी है, एन ए है और यहाँ पर एन ओ है, तो पहले एन ओ वाला आ जाएगा नंबर तीन पर, फिर नंबर चार पे ए वाला आ जाएगा, नंबर पांच पे आपका एल आ जाएगा। तो हमें उल्टा चलना था, तो उल्टे क्रम में अगर आप लोग चलेंगे तो वैल्यू क्या आ रही है, सबसे पहले पहला आ गया, फिर आपका तीसरा आ गया, फिर आपका चौथा आ गया, फिर दूसरा आ रहा है और फिर पांचवा आ रहा है। तो यानी कि इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, one three four two five, one three four two five. तो जिन दोस्तों का भी क्लास में आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। समझ में आ रहा है आपको? तो इसमें आपको डिक्शनरी के अकॉर्डिंग लगाना है उल्टा, विपरीत क्रम में, उल्टे से सीधे की तरफ बढ़ना है, उल्टे से सीधे की तरफ। ओके, तो मेरे बीएसए के बब्बर शेरों बब्बर शेरनियों टुस्सी छा गए सारे के सारे आज। अब बढ़ेंगे आगे, आग लगा देंगे, धुआं धुआं कर देंगे, सिलेक्शन लेकर दिखाना है। एक पहले इस वाले क्वेश्चन को लगाइए, विकल्प आपको नहीं दिए गए, फिर इसके बाद इस पर आएंगे। दिए गए आरेखों में से कौन सा आरेख स्तनधारियों, रेंगने वाले सरीसृप और पक्षियों के बीच के संबंध को दिखाता है? मैमल्स, रेप्टाइल्स और बर्ड्स। तो मैं आपको चार विकल्प दे रहा हूं, किस तरीके से मैं चार विकल्प आपके लिए बनाऊं तो देखिएगा, मैं चार विकल्प आपको देने वाला हूं। सबसे पहला ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, ये ऑप्शन ए हो गया। ऑप्शन बी, ये ऑप्शन बी हो गया। ऑप्शन सी ये हो गया, और ऑप्शन डी आपका ये हो गया।
ये लीजिए, तो मैंने आपको चार विकल्प दिए हैं, ध्यान से समझिए। इसमें आपको मैमल्स, रेप्टाइल और वर्ल्ड, मैमल, रेप्टाइल और वर्ल्ड, इन तीनों के लिए परफेक्ट वेन डायग्राम बताना है तो क्या हो जाएगा। देखिए गोस्वामी, देखिए गोस्वामी जी, कौन सा क्वेश्चन आपके समझ में नहीं आया है बता दीजिए मुझे। बाकी लोगों को मैं बताना चाहूँ, देखिए मैमल्स अलग होते हैं, रेप्टाइल्स अलग होते हैं और वर्ल्ड्स आपका अलग है। मैमल आपके अलग है, स्तनधारी, ठीक है ना, सरीसृप आपके अलग है और पक्षी आपके अलग है, तीनों का आपस में कोई संबंध नहीं है, इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब बढ़ते हैं आगे, ये वाला क्वेश्चन है, आपको बताना है कि दोस्तों यहां पर दो प्रश्न में दिए गए हैं, दिए गए विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जिसका शब्दों का प्रयोग करके ये वाला वर्ड नहीं बन सकता। तो कौन सा इन शब्दों का प्रयोग करके शब्द नहीं बनेगा, तो कौन सा नहीं बनेगा ये आपको बताना है। Option A, option B, option C या फिर डी। कराएंगे कराएंगे अभी मैथ की क्लास भी आपको कराएंगे, परेशान मत होइए आप लोग। तो पैरामोलर की अगर हम बात करेंगे तो यहां से आप लोग का इसका यूज करके कौन सा शब्द नहीं बनेगा। अभी मैं BSA tricky classes app पर क्लास कराऊंगा नेहा जी, जब भी मैं कराऊंगा अभी मैं बता दूंगा ऐप पर आधे घंटे पहले, ठीक है ना। शब्द नहीं बनेगा तो यहां से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए, बी, सी या फिर डी। रैम्पेंट, क्योंकि आर है, है, ए है, एम है, पी भी है, फिर ए भी है, एन, एन नहीं दिख रहा हमें यहाँ पर, और टी भी है, तो एन हमें यहाँ पर नहीं दिख रहा है, तो इसलिए आपका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल परफेक्ट आंसर। अब देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, अक्षरों का कौन सा समूह। तो मेरे सभी प्यारे मित्रों, जय श्री राम, राहुल मिश्रा जी, पीडीएफ फाइल जो है हम टेलीग्राम पर देते रहेंगे, बाकी आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। सुबह आठ बजे वाली क्लास जरूर देखा कीजिए, क्योंकि मैं जानता हूं आप लोगों में से केवल सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ लोग हैं जो करंट अफेयर में आ रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं आपके एसएससी जीडी के लिए, एमटीएस के लिए, रेलवे के लिए करंट अफेयर बहुत जरूरी है। करंट अफेयर की जो क्लास होती है, बीएसए का सेकंड चैनल है बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज। अगर आप लोगों ने अभी तक अपने सेकंड चैनल बीएसए के second channel BSA government job news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जाइएगा यूट्यूब पे सर्च कीजिए बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज को। हर रोज सुबह आठ बजे करंट अफेयर की क्लास होती है जो आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। वहीं हमने ऐप पर जो है जीके का जो है टेस्ट सीरीज है वो शुरू कर दी है, तो आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, BSA Tricky Classes app को डाउनलोड कर लीजिए और वहां पर जीके की टेस्ट सीरीज जो स्टार्ट की है उसमें जाकर आप टेस्ट दीजिए और अपनी परफॉर्मेंस को चेक कीजिए। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हम्म, तो यहां पर आपको दिख रहा होगा आर क्यू है, तो मैंने लिखा पर R Q P double बार एक्स, तो एक्स लिख दिया, R Q P double X, R Q P double X, R Q P double X. तो दोस्तों लॉजिक क्या मिला? लॉजिक की अगर हम बात करेंगे, लॉजिक देखिए, लॉजिक आपका है R P X, R Q P X, R Q P double X, ये आपका लॉजिक है और इस लॉजिक को मैंने फॉलो किया है। तो यहां पर पहले क्या मिल गया, आर मिल गया, फिर एक्स मिल गया, फिर पी मिल गया, फिर क्यू मिल गया, फिर आर, फिर एक्स। तो R X P Q R X, okay. तो जिनका भी आंसर यहां से आ रहा है R X P Q R X बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो आपका यहां पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल परफेक्ट आंसर। अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए। गौर से देखिए, यही है वो सवाल। तो क्या होगा इस क्वेश्चन का सही जवाब बताइए आप। क्या आप मेरे प्यारे मित्रों इस क्वेश्चन का सही जवाब दे पाएंगे? जानने के लिए बने रहिए और देखते रहिए आज की अपनी इस क्लास को। सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्लास को शेयर कीजिएगा, मिलकर आप लोग जो है सपोर्ट कीजिएगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आप बहुत मेहनती हैं, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं। मैं लगातार देखता हूं बीएसए के जितने विद्यार्थी हैं बहुत मेहनत कर रहे हैं। तो अपना प्यार, अपना भरोसा, अपना विश्वास बनाए रखिए, खूब प्रैक्टिस कीजिए, मेहनत कीजिए। एक एक चीज़ मैं आप लोगों को कंप्लीट कराऊंगा, चाहे आपकी मैथ हो, रीजनिंग हो, जीके आपको सौरभ सर कराएंगे, मैं आपको मैथ रीजनिंग कराऊंगा और आपको हिंदी की क्लास भी कराऊंगा, जीके का टेस्ट कराऊंगा। इसके अलावा मैं आपको कंप्लीट सीरीज प्रोवाइड कराऊंगा प्रीवियस ईयर पेपर की 2019 वाली, ठीक है ना। आइए अब आपको मैं बताता हूं। देखिए दोस्तों, पाँच और सात, सात पाँच बारह, जोड़ लीजिए तो बारह आ जाएगा, और छः दूनी बारह। ऐसे आप इसको जोड़ देखिए हमारे यहाँ पर, तो दस प्लस का चार चौदह आ जाएगा, ऐसे ही सात दूनी चौदह आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आठ और छः, जब आप इन दोनों को जोड़ोगे, आठ और ये छः चौदह हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर सात होगा ना तो सात दूनी चौदह हो जाएगा। तो यानी कि इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा।
तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। ठीक है, तो जिनका भी आ रहा है मेरे शेरों और शेरनियों सात, तो यही है सही जवाब। तो बनाए रखिए विश्वास, रहिए हमारे साथ, पढ़ते रहिए और एक एक प्रश्न का सही जवाब देते रहिए। सभी लोग क्लास को लाइक कर देंगे। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं, मैं देख पा रहा हूं कि हजार दो हजार लोगों में केवल मुश्किल से सौ दो सौ लोगों को ही क्लास समझ में आ रही है। बाकी के जो लोग क्लास को लाइक नहीं किए हैं, लाइक करते रहिए, सपोर्ट करते रहिए, अपना प्यार और अपना सहयोग बनाए रखिए। अब देखिए दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको क्या दिया गया है, चार है, सात है, छह है, पांच है। तो आपको क्या दिया गया, छह दो चार पांच, पांच आठ छह नौ, तीन दे रखा है, फिर क्वेश्चन मार्क आपको दिया गया है। टाइमिंग के लिए telegram group को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना। नीरज सिंह, टाइमिंग के लिए अभी आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। टाइमिंग अभी जो है आप लोग की फिक्स नहीं है, एक क्लास की फिक्स की है, लेकिन जब आपका प्यार सपोर्ट बढ़ेगा तो टाइमिंग मैं फिक्स कर दूंगा। दस चार आठ तीन, यहां पर आपकी वैल्यू क्या आएगी बताइए। नवी जी टाइमिंग के लिए, नवी जी टाइमिंग के लिए आप जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, हम समय समय पर आपको अवगत कराते रहेंगे। देखिए ये जो क्लास शुरू हुई थी ना, सबसे पहले मैंने जो है यहाँ पर टाइमिंग के लिए दोस्तों आप लोगों को बताया, देखिए ये देखिए क्लास आपकी हो रही है। मैंने आप लोगों से कह दिया था कि भाई क्लास शुरू होने वाली है रीजनिंग की। ये देखिए रीजनिंग का लिंक पड़ा हुआ है और मैंने आपसे कहा था कि क्लास आप लोग की शुरू हो गई, जल्दी से क्लास में आ जाओ। तो आप जो है BSA Tricky Classes को टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर आपको समय से सारी क्लास मिलती रहेंगी। आइए क्वेश्चन को समझिए। छह और पांच, छह पंजे तीस, तीन धाम तीस, तो ये बराबर आपको तीस दिया गया है, ठीक है ना। ऐसे ही दोस्तों देखिए छह चौक चौबीस, आठ तिया चौबीस, तो ये आपको चौबीस दिया गया है, ठीक है। ऐसे ही नौ पंजे पैंतालीस और पंद्रह तिया पैंतालीस, तो ये आपको पैंतालीस दे रखा है, ठीक है। ऐसे ही आपका दो अट्ठे सोलह, तो चार चौक सोलह हो जाएगा, तो चार चौक सोलह हो जाएगा। तो यानी कि इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी चार आ जाएगी, ठीक है ना। तो जिनका भी आंसर आ रहा है चार आ रहा है, बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो आपका इस क्वेश्चन का एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा चार हो जाएगा। आइए अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। दो साल पहले, दो साल पहले बुक के लिए भी मैं बताऊंगा अभी जब मैं पेपर सॉल्व करवाऊंगा ना आपको, तो बेबी जी मैं आप लोग को बुक के लिए भी बताऊंगा कौन सी बुक बेस्ट रहेगी। अभी आप ध्यान दीजिए, दो वर्ष पहले ए की आयु बी की आयु से दोगुनी थी। आपको क्या दिया गया है, दो साल पहले ए की आयु बी की आयु से दोगुनी थी। यदि दोनों की आयु में अंतर दो वर्ष का है तो ए की आयु ज्ञात कीजिए।
तो हे मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, मेरे बीएसए के बब्बर शेरों, मेरे बीएससी की बब्बर शेरनियों, अब आप लोग बताइए कि यहाँ से आपका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा। हाँ, ये मैंने जो है अनुज कुमार जी कुछ प्रीवियस पेपर के क्वेश्चन है, बाकी सारे नहीं है, कुछ मैंने प्रैक्टिस पेपर से भी क्वेश्चन लिए हैं। ठीक है अनुज कुमार जी, जो सच है वही मैं बोल रहा हूँ। कुछ प्रीवियस पेपर पे क्वेश्चन है और कुछ प्रीवियस पेपर पर बेस्ड यानी कि आधारित प्रश्न है। आइए, तो ए जो है दो साल पहले की बात करेंगे। दो साल पहले क्या हुआ दोस्तों? दो साल पहले, दो साल पहले ए जो था बी का डबल था। अगर बी की आयु एक्स साल थी दो साल पहले, तो ए जो था बी का डबल था। अब दो साल बाद लेकर आए, दो साल बाद आपका बी की आयु हो जाएगी एक्स प्लस टू हो जाएगी और इसकी आयु हो जाएगी टू एक्स प्लस का टू हो जाएगी। ये इसकी आयु हो जाएगी ए की हो जाएगी, ये बी हो गया, ये आपका ए हो गया। ओके, आगे बढ़ते हैं। यदि दोनों की आयु में अंतर दो वर्ष का है, अब इन दोनों की आयु में देखिए ए की आयु टू एक्स प्लस का टू और बी की आयु एक्स प्लस का टू, अगर इन दोनों की आयु में जो डिफरेंस है अभी दो साल का है, तो ए की आयु ज्ञात कीजिए। क्या बताना है आपको? ए की आयु ज्ञात करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा हमारा टू एक्स प्लस का टू माइनस का एक्स माइनस का टू बराबर टू दिया गया है। टू से टू आपका कट जाएगा, दो में से एक्स जाएगा, एक्स बचेगा, एक्स बराबर आपका दो आ जाएगा। हमको फिलहाल ए की आयु ज्ञात करनी है। तो मेरे प्यारे दोस्तों ए की प्रेजेंट टाइम की आयु कितनी हो जाएगी? ये वर्तमान वाली है। तो इस समय ए की आयु कितनी हो जाएगी आप लोग की? दो इंटू दो प्लस का दो, दो दूनी चार, दो छः, ठीक है ना। तो जिसका भी आंसर छः आ रहा है बिल्कुल राइट है। तो अभी ए की आयु कितनी हो जाएगी? ए की आयु हो जाएगी छह वर्ष। समझ में आ गया आपको? तो ए की आयु कितनी हो जाएगी? छह वर्ष हो जाएगी। बी की पूछेगा तो दो दो चार वर्ष हो जाएगी। आइए अब बढ़ते हैं आगे। बहुत सारे लोगों का आंसर चार आ रहा है, नहीं चार तो दो साल पहले की थी। पूजा जी, अंजलि, सुषमा, वर्षा, मोनिका, छह होगा राइट आंसर, क्योंकि चार जो आपका आ रहा है ये दो साल पहले की है। तो जिसका भी आंसर चार साल आ रहा है, चार साल जो ए की आयु थी ना, ये दो साल पहले की है। हमको अभी की आयु बतानी है। तो भाई साहब ए की आयु अभी कितनी होगी? तो ए की वर्तमान आयु हो जाएगी छह वर्ष। आइए अब लेकर चलते हैं आपको आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बड़ा ही शानदार, इसको ध्यान से पढ़िए और बताइए कि आपका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा, प्रयास कीजिए। देखिए आठ दोस्त हैं, मान लीजिए आप लोग, मैंने ले लिया यहाँ पर दीपक, अनुज, रुद्रा, अमित, आरुष, जितने भी लोग हैं, आठ दोस्त हो गए आप लोग, A B C D E F G और एच। एक गोल मेज के चारों ओर इसी क्रम में और समान दूरी पर बैठे हुए हैं। अब ये आठ दोस्त बैठे हुए हैं, पार्टी हो रही है इनकी। अब आगे देखते हैं, उस स्थिति में ये लोग दक्षिण आवर्त दिशा में बैठे हुए हैं। कैसी दिशा में? दक्षिण आवर्त दिशा में बैठे हुए हैं। यदि जी जो कि इनमें बैठा है सी से अपनी सीट बदल लेता है, बी जो है अपनी सीट एफ से बदल लेता है। अब एफ के दाएं ओर कौन बैठा है? तो आइए प्यारे मित्रों, आप सभी लोग बताइए कि आपका यहां से सही जवाब क्या हो जाएगा। यदि जी जो कि उत्तर में बैठा हुआ है, जैसे कि आप लोग को क्या दिया गया, अगर इस तरीके से मैं लगाऊंगा यहां पर क्वेश्चन को, ये देखिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है ना। जी हमारा बैठा है उत्तर में, इसी क्रम में चलेगा आपका। देखिए जी से पहले एफ आ जाएगा, तो यहां शुरू होता है A B C D E F G H. तो ये मैं कैसे चल रहा हूं, ये मेरी जो दिशा है वो है दक्षिण आवर्त दिशा है। कैसी दोस्तों दिशा है? दक्षिण आवर्त। दक्षिण आवर्त समझते हैं आप लोग। तो ये जो दिशा आप लोग को दी गई क्लॉकवाइज दे रखी है, तो हम लोग क्लॉकवाइज चले। देखिए A B C D E F G H, क्योंकि आपको दिया गया जी जो है जो कि उत्तर में बैठा है, या इन नहीं लिखा है यहाँ पे, जी जो कि उत्तर में बैठा हुआ है ये सी से अपनी सीट बदल लेता है। अब सी की जगह कौन जा रहा है? आपका एफ जा रहा है। सी की जगह आपका जी जा रहा है और जी की जगह आप लोग का सी आ जाएगा, तो यहां पर मैंने सी लिख दिया। बी हमारी सीट एफ से बदल लेता है। अब बी जो है यहां पर आपका क्या आ रहा है? एफ आ रहा है, और एफ की जगह क्या जा रहा है? बी जा रहा है, इसको लिख लिया। तो अब एफ के दाएं ओर कौन बैठा है? अब ये एफ है, ये एफ का लेफ्ट हो जाएगा और ये एफ का राइट हो जाएगा। तो आप मुझे बताइए कि एफ के राइट साइड में कौन बैठा है? तो हे मेरे प्यारे दोस्तों, एफ के राइट साइड में आप लोग का कौन बैठा हुआ है? तो ये है आपका ए वाला। तो जिनका भी उत्तर आ रहा है ए आ रहा है, जिनका भी उत्तर ए आ रहा है बिल्कुल राइट है। तो आप देख पा रहे होंगे एफ के राइट साइड में कौन बैठा है? ए बैठा है, ए। तो जिसका भी आंसर ए आ रहा है बिल्कुल राइट है। और ये जो एजी वाले जो लोग हैं, हो गया ना, तो एजी नहीं होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों ए होगा सही जवाब। ए बैठा है, शाबाश। अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोग के सामने, इसको बताइए। एक घड़ी है जिसमें साढ़े चार बजे हैं, तो एक घड़ी है दोस्तों यहां पर जिसमें साढ़े चार बजे हुए हैं, तो बारह छः नौ, तीन। बाकी आप लोग मान लीजिए कि ये आपको लिखा है एक, दो, चार, पाँच, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो एक घड़ी है जिसमें दोस्तों टाइमिंग क्या हो रही है, घड़ी में बजा है साढ़े चार। अच्छा, यदि मिनट वाली सुई पूरब की ओर है, अब थोड़ा सा चेंजेस होगा लेकिन पहले मैं साढ़े चार बजा देता हूं। जैसे कि मान लीजिए ये है, ये है साढ़े चार घड़ी में आप लोग का बज रहा है, लेकिन क्या बोल रहा है कि मिनट वाली सुई पूरब की ओर है। अगर ये जो सुई है मान लीजिए पूरब की ओर है, मिनट की सुई, ये पूरब हो गया, तो पूरब के विपरीत क्या हो जाएगा आप लोग का, ये पश्चिम हो जाएगा। बात को बिल्कुल गहराई के साथ समझेंगे। अगर ये पूरब है, ये पश्चिम है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, देखिए पूरब इधर होता है, पश्चिम इधर होता है, उत्तर इधर होता है, दक्षिण इधर होता है। तो ये दिशा कौन सी हो जाएगी, तो मिनट की सुई पूर्व दिशा में है तो घंटे की सुई किस दिशा में हो जाएगी, तो ये देखिए आपका उत्तर है और ये आप लोग का दक्षिण है, क्योंकि उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, तो वही है। अगर ये पूरब है तो ये पश्चिम हो जाएगा, ये उत्तर है तो ये दक्षिण हो जाएगा, क्योंकि दिशाएं आप लोगों को मैंने पढ़ा रखी हैं, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम। तो आपको क्या बताना है, ओके ना, तो आप सभी को दोस्तों यहां पर यह बताना है प्यारे मित्रों कि जो घंटे वाली सुई आपको जो दे रखा है, ये वाली सुई, तो ये दिशा दोस्तों किसमें आ रही है, उत्तर और पूरब के बीच में आ रही है। तो ऐसे में राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो हे मेरे प्यारे मित्रों आपका सही जवाब हो जाएगा उत्तर पूरब हो जाएगा। तो जिन दोस्तों का भी आंसर आ रहा है उत्तर पूरब आ रहा है, तो बिल्कुल राइट है, बिल्कुल परफेक्ट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो अगर आपका आंसर आया है सी तो बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास। अब इंग्लिश में देखिए क्या लिखा है, ये आपको क्या दिया गया, ये है आपका वेस्ट है, ये आपका ईस्ट है, ये आपका नॉर्थ है और ये आपका साउथ है। तो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, वैसे दिशाओं के बारे में अगर मैं बताऊं तो देखिए दिशाएं जान लीजिए दोस्तों, ये आपका होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होता है ईस्ट और ये होता है वेस्ट, ठीक है ना। तो इसी को मैंने रूल को फॉलो किया और मैंने इस सवाल का जवाब दिया। तो अगर आपका आंसर आया है सी वाला, बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। अब देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, इसको देखिए। यदि एक दर्पण को रेखा पर रखा जाए, यदि एक दर्पण को रेखा पर रखा जाए तो दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति की सही प्रतिबिंब होगी? ओके, तो आइए आप सभी लोग बताइए कि यहां से आपका करेक्ट आंसर क्या होगा।
गौर से देखिए इस चित्र को, ये जो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है ना ये लाइन, तो इसी बॉक्स में जैसे कि मैं दोस्तों क्या करने वाला हूँ, मैं इसी बॉक्स को यहाँ पर बना ले रहा हूँ। यहाँ पर ये मैंने बॉक्स बना लिया, एरो मेरा इधर आ जाएगा और ये जो आप लोग को दिख रहा है ना ये डॉट इस तरीके से बन जाएगा। तो यहाँ पर ऐसा है नहीं है, यहाँ पर ऐसा है नहीं है, यहाँ पर ऐसा है नहीं है। लेकिन डी वाले अगर आप देखोगे यहाँ पर तो देखिए एरो भी आपका बन रहा है और ये भी आप लोग का बन रहा है। तो ऐसे में अगर इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा बिल्कुल आपका परफेक्ट आंसर। बात समझ में आ रही है आप लोग को? आइए मेरे शेरों और बब्बर शेरनियों, जितने भी क्लास में लोग हैं, फटाफट से आप लोग जल्दी से आइए, क्योंकि सेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे जैसे क्वेश्चन आते जाएंगे मैं आप लोग को सिखाता जाऊंगा, पढ़ाता जाऊंगा। अब आपका अगला क्वेश्चन है, कथन दे रखा छोटा सा कि सभी वर्ग आयत हैं, सभी आयत बहुभुज हैं। तो निष्कर्ष देखिए, वर्ग बहुभुज होते हैं, वर्ग आयत नहीं होते, वर्ग बहुभुज नहीं होते, या वर्ग आयत और बहुभुज होते हैं। इस सवाल को लगाने से पहले मैं छोटा सा एक डाउट दूर करना चाहूंगा। दोस्तों ये क्या है आपका और ये क्या है आप लोग का, कमेंट करें दोस्तों मुझे बताएगा। इसमें दोस्तों क्या है, ये साइड आपकी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है और ये भी ए है, और इसकी जो साइड है वो देखिए एल दे रखी है, ये वाली एल है तो ये भी एल हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? अगर दोस्तों ये चौड़ाई बी है तो ब्रेथ इसकी बी हो जाएगी। तो इसको मैं बोल सकता हूँ ये मेरा एक वर्ग है और ये मेरा एक आयत है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों ये आयत में दोस्तों क्या होता है, ये जो एंगल होते हैं आप लोग के प्रॉपर्टी मैं बता रहा हूं, रेक्टेंगल की जो प्रॉपर्टी होती है वो क्या होती है, ये आपकी होती है प्रॉपर्टी कि चारों जो एंगल होते हैं ये 90-90 डिग्री के होते हैं और इनकी आमने सामने की जो भुजा होती है ये पैरेलल होती है, समान होती है, ठीक है ना। लेकिन इसमें देखिए ये भी आपका क्या है, 90 90 90 है। और अगर मैं देखूं वर्ग को तो वर्ग की भी दोस्तों क्या आमने सामने की भुजा बराबर है, समान है, ये भी समांतर है, ये भी इसके समांतर है, समांतर भी है बराबर भी है। तो वर्ग को बोल सकते हैं वर्ग एक आयत है, बोल सकते हैं, हम बोल सकते हैं कि वर्ग एक आयत के बराबर हो सकता है, लेकिन आयत को वर्ग बोला जा सकता है नहीं। क्यों? क्योंकि वर्ग की प्रॉपर्टी होती है, स्क्वायर की प्रॉपर्टी होती है कि सारी साइडें बराबर हों, लेकिन यहां पर सारी साइडें बराबर नहीं है। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर देखिए साइडें बराबर नहीं है, तो वर्ग को मैं आयत बोल सकता हूं, स्क्वायर बराबर होता है रेक्टेंगल, लेकिन rectangle not equal to square. बात समझ में आ गई आपको? चलिए अब मैं आप लोग को बता दूं, यहां पर ध्यान दीजिएगा किस तरीके से क्वेश्चन आप लोग का है। अब सभी वर्ग आयत हैं, मैंने मान लिया, हाँ सब वर्ग आयत हो सकते हैं और सभी आयत बहुभुज हैं, तो आयत से आयत कट जाएगा, सभी वर्ग बहुभुज आ जाएंगे। एक तो ये बन जाएगा, या नहीं वाला नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। तो वर्ग मेरा जो है वो आयत भी हो सकता है और पॉलीगॉन तो होता ही है, ओके ना। तो ऐसे में आपका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल perfect answer. Square is a rectangle, ठीक है ना, we can say that square is a rectangle and polygon. तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका यहां पर सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल परफेक्ट आंसर। अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। तो गौर से देखिए दोस्तों, ये भाई लोग पहचानिए कौन है। यदि चित्र को दर्पण के सामने रखा जाए तो कैसा दिखाई देगा? ये कुछ एलियन जैसा चित्र आपको दिख रहा होगा, ठीक है ना। तो आपको बताना है कि इस एलियन की मिरर इमेज कैसी होगी। ये आपका शीशा लगा हुआ है, तो इस साइड में इसकी इमेज कैसी बनेगी, ध्यान से देखिए और बताइए। Option number A, option number B, option number C, option number D. तो आइए दोस्तों बताइए कि क्या होगा आपका सही जवाब। और सभी लोग जो है बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिन लोगों ने नहीं किया है आप सभी लोग इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम पे वही नाम है BSA Tricky Classes, ठीक है। और सभी लोग BSA Tricky Classes app को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो भाई ऊपर का तो फेस सेम रहेगा, देख पा रहे होंगे कान आप लोग के बिल्कुल सही है, ये कान भी सही जा रहे हैं, लेकिन ये कान आपके नीचे हो गए, नीचे हो गए, ये देखिए इसके भी कान आपके क्या हो गए, नीचे हो गए। तो ये तो गलत हो गया क्योंकि कान आप लोग के जो ऊपर की तरफ आप लोग को दिए गए हैं इस तरीके से, कान जो है आप लोग के ये इस तरीके से बनने ऊपर की तरफ है, समझ में आया। लेकिन यहाँ पर नीचे की तरफ कर दिया इन्होंने, तो ये दोनों गलत हो गए। अब ये वाला हिस्सा देखिए आप लोग का क्या रहेगा, ये वाला सेम है, यहाँ पर सेम है, बैक साइड वाला हिस्सा देखिए दोस्तों हमारा यहाँ पर ये इधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है। अब आप पहचानिए कि इन दोनों में से कौन सा आपका राइट हो जाएगा, पहला या दूसरा। तो बताइए, इन दोनों को ध्यान से देखें और समानता को पहचानें कि आपका यहाँ पर क्या लगता है मेरे प्यारे दोस्तों, सही जवाब आपका क्या होगा। 24 क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसके जो कान आप लोग के दिए गए हैं, ये थोड़ा सा यहाँ पर देखिए कलर भर रहा है, ये भी आधे देखिए भरे हुए हैं, ठीक है ना। और इसके अलावा आप लोग को मैं दूसरी चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पर आपकी लाइनिंग है जिसका बी आ रहा है ना, यहाँ पर देखिए लाइनिंग है, लेकिन यहाँ कहीं पर देखिए लाइनिंग दिख रही है, लाइनिंग नहीं, लाइनिंग तो लाइनिंग बीच में नहीं है दोस्तों, ये जो चीज़ आपकी दिख रही है गलत है, ये आपका ब्लैंक है, ब्लैंक है, ये ब्लैंक। देखिए दोस्तों यह लाइनिंग नहीं है, ये खाली जगह है, तो आपका सही जवाब ए हो जाएगा। ओके, तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, जिनका भी क्लास में आंसर ए आ रहा है बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। तो गौर से देखिए इस क्वेश्चन का सही जवाब ए हो जाएगा, बी नहीं होगा, क्योंकि बी वाले में आप लोग की लाइनिंग दे रखी है।
आइए अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। आइए देखते हैं आपको क्या दिया गया है। नीचे प्रश्न आकृतियों में दिखाए अनुसार दोस्तों, नीचे प्रश्न आकृतियों में दिखाए मुताबिक कागज को मोड़कर काटने और खोलने के बाद वह किस उत्तर आकृति जैसा दिखाई देगा बताइए। तो paper folding and paper cutting का क्वेश्चन है, देखते हैं सबसे पहले कौन बताएगा। आइए अब आप लोग मुझे दोस्तों बताइए कि आपका यहां पर सही जवाब क्या होगा। इसको देखिए, देखिए दोस्तों यहां से ये आपका इधर जा रहा है, फिर इसको मैंने इसलिए हाफ रोटेट इधर कर दिया। अब कट लगा दोस्तों, ये जो कट लगा रहा हूं मैं, ये कट इधर भी आएगा, इधर भी आएगा, इधर भी आएगा, तो बीच में आप लोग इस तरीके से बॉक्स बन जाएगा। और जब मैं ये डिजाइन जो कट लगा रहा हूँ ना, ये सेम डिजाइन कट इधर भी लगेगा, इधर कट लगा तो इधर भी मेरा इस तरीके से कट लगेगा, ऐसे ये डिजाइन बनेगा, ऐसे इधर, ऐसे इधर, ऐसे इधर। तो ऐसा जो आकृति बन जाएगी ना, ये बी वाले में बनेगी। तो अगर आपका आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। ओके, तो कैसे लगी दोस्तों आज की क्लास, कितने नंबर आज आप लोग के आए हैं? तो अब आप लोग हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर जो भी मुझे अपडेट देनी हुआ करेगी, जो भी स्पेशल करना होगा, मैं आपको इंस्टाग्राम पर बता दूंगा। तो जिन लोगों ने अभी तक हमें फॉलो नहीं किया है, तो आप जो है अपने BSA Tricky Classes को अब इंस्टाग्राम फॉलो कर सकते हैं। बात करेंगे पीडीएफ फाइल के लिए, पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी टेलीग्राम मिलेगी। पीडीएफ फाइल के लिए आप telegram group को ज्वाइन कर लीजिए। करंट अफेयर कहाँ मिलेगी, तो करंट अफेयर के लिए सेकंड चैनल जो आप लोग का बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज, तो करंट अफेयर के लिए आप लोग बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और टेस्ट सीरीज के लिए आप लोग ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, BSA Tricky Classes app को डाउनलोड कर लीजिएगा टेस्ट सीरीज के लिए। और यहाँ पर बहुत जल्द जीके का कोर्स आने वाला है, बाकी मैथ का सफलता बैच चल रहा है, तो मैथ का सफलता बैच को ज्वाइन कर लीजिएगा, जो कि जीडी और एमटीएस के लिए बहुत स्पेशल है। ओके, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आप लोगों से अब अगली क्लास में। तो बने रहिए और देखते रहिए आप लोग आपके अपने चैनल BSA Tricky Classes को। तब तक के लिए नमस्कार, जय बीएसए, जय बीएसए क्लास, और आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।